Jagat News 24 में आपका स्वागत है। बाहरी दिल्ली पुलिस ने बीते दिनों मंगोलपुरी इलाके में हत्या के मामले को सुलझाते हुए एक नाबालिग समेत तीन अपराधियों को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि दिल्ली के मंगोलपुरी इलाके में बीते 19 दिसंबर की रात को राह चलते शख्स का कंधा टकराने से आरोपी यूपीएससी की तैयारी कर रहे अमरदीप और सागर पर चाकू से हमला कर दिया, जिसमें अमरदीप की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई और सागर का हॉस्पिटल में इलाज चल रहा है। इस मामले में पुलिस ने एक नाबालिग को वारदात के कुछ दिनों बाद ही गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने हत्या का मामला दर्ज कर एक टीम का गठन किया है। टीम ने घटनास्थल के आसपास के तमाम सीसीटीवी फुटेज खंगालने शुरू किए और साथ ही पुलिस ने अपने लोकल इनपुट का भी सहारा लिया है। इस दौरान पुलिस को फुटेज में कुछ लड़कों के बीच झगड़ा होता हुआ दिखाई दिया। फुटेज के आधार पर अपराधियों की पहचान की गई है। पुलिस वारदात के बाद नाबालिग को पहले हिरासत में ले लिया। इसके बाद बाकी के आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने आरोपियों के परिवार वाले और रिश्तेदारों से पूछताछ की, लेकिन पुलिस के हाथ कोई सुराग नहीं लगा। आखिर में लोकल इनपुट पर पुलिस को एक रोहित नाम के शख्स की मंगोलपुरी इलाके में छिपे रहने की जानकारी मिली। इसके बाद पुलिस ने छापेमारी कर रोहित और मुकेश को भी गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने वारदात में इस्तेमाल किया गया चाकू भी बरामद किया है। गिरफ्तार किए गए तीनों अपराधियों के नाम मुकेश और रौनक है, जबकि तीसरा आरोपी नाबालिग है। तीनों ही मंगोलपुरी के रहने वाले हैं। मुकेश के पैसे से ड्राइवर है। रौनक पोस्टर चिपकाने का काम करता है। वहीं मृतक अमरदीप यूपीएससी की तैयारी कर रहा था, साथ ही बच्चों को ट्यूशन भी दिया करता था। पुलिस के मुताबिक अमरदीप के दोस्त सागर की तबीयत काफी सुधार आया है। फिलहाल तीनों अपराधी पुलिस की गिरफ्त में है और पुलिस अब इनके खिलाफ आगे की कार्यवाही में जुट गई है। Report by Anil Verma, Jagat news 24 Delhi.
L block की सॉरी नवंबर ब्लॉक की एक मार्केट है एन ब्लॉक की उसमें एक चाकूबाजी की घटना हुई थी जिसमें दो लड़के इंजर्ड थे। मौके पर पहुँची पुलिस ने पाया कि दोनों इंजर्ड को हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया गया, जिसमें से एक इंजर्ड अमरदीप की मृत्यु हॉस्पिटल पहुँचने से पहले ही हो चुकी थी और सागर को इलाज में रखा गया था। इस घटनाक्रम में सीसीटीवी फुटेजेस सबसे पहले सीन ऑफ क्राइम के आसपास के एग्जामिन किए गए थे। उस एग्जामिनेशन में ये सामने आया कि इन दो लड़कों का, जो दोनों विक्टिम और डिसीज्ड हैं, इनका झगड़ा किन्हीं तीन लड़कों से हुआ था। झगड़े की शुरुआत चश्मदीदों के हिसाब से भी और जो सीसीटीवी फुटेज एनालाइज किए गए उनके हिसाब से भी पैदल जाते हुए आपस में कंधा टकराना या बाजू टकराने से शुरुआत हुई थी। और इनिशियली ये भी देखा गया कि पहले पहल इस इस झगड़े का निपटारा भी आप।